ओम नमः शिवाय। जय श्री रामचंद्र। आज मैं आपको बताऊँगा सुषुम्ना नाड़ी के कुछ प्रयोग। और अनेक मित्रों ने मुझसे यह पूछा है, गुरुजी, जब हम योगाभ्यास करते हैं, आसन करते हैं, योगिक क्रियाएँ करते हैं, तब हमें अत्यधिक लाभ के लिए कौन सी नाड़ी का प्रयोग करना चाहिए? या और भी आसान भाषा में कहूँ तो कौन सी नाड़ी हमारी प्रभावित होनी चाहिए, एक्टिवेट होनी चाहिए जब हम योगाभ्यास करते हैं, आसन करते हैं, प्राणायाम करते हैं। देखिए, मैं जब आठ या नौ साल का था तब से मैंने योगाभ्यास शुरू किया था और अनेक वर्षों का मेरा योगाभ्यास का अनुभव है। उस अनुभव और स्वर की साधना के आधार पर मैं आपको बहुत अच्छे से बता सकता हूँ कि आप किस प्रकार से स्वर की शक्ति का प्रयोग करके योगाभ्यास का अत्यधिक लाभ ले सकते हैं। योगाभ्यास दो तरह से किया जाता है। एक व्यायाम की दृष्टि से, जब आप कुछ एक्सरसाइज करना चाहते हैं, जब आप शरीर को थोड़ा खोलना चाहते हैं, जब आप चाहते हैं थोड़ा शरीर लचीला हो जाए, फ्लेक्सिबल हो जाए ना, शरीर को स्वस्थ रखने के लिए करना चाहते हैं, तो अपने आप को थकाने के लिए करना चाहते हैं, आज रात को नींद अच्छी आ जाए इसलिए योग, योगाभ्यास करते हैं कभी-कभी कई लोग। उनका उद्देश्य सिर्फ शारीरिक परिश्रम करना है। उन लोगों के लिए सूर्य नाड़ी, पिंगला नाड़ी अत्यधिक लाभ देने वाली होगी योगाभ्यास के समय। लेकिन इसका एक दूसरा पक्ष भी है, जो लोग योगाभ्यास को साधना की दृष्टि से करते हैं, जैसे मैं अब ज़्यादातर अभ्यास आसनों का साधना की दृष्टि से करता हूँ। एक एक आसन को पाँच पाँच दस दस मिनट तक रोकता हूँ। पश्चिमोत्तानासन पाँच मिनट तक लगा लिया, दस मिनट तक लगा लिया, बीस मिनट तक लगा लिया। कभी कभी ऐसे लगता है कि उसमें नींद आ जाएगी ऐसे। फिर धनुरासन, चक्रासन करते हैं धीरे धीरे, उसको समय बढ़ाया उसका साधना की दृष्टि से। उस समय सुषुम्ना नाड़ी आपकी सहायता करेगी, क्योंकि आप साधना कर रहे हैं, क्योंकि आप परमात्मा से मिलन के पथ पर हैं।
और आप शारीरिक श्रम का तो प्रयोग कर रहे हैं, शरीर के अंगों का तो प्रयोग कर ही रहे हैं, लेकिन उसका परिणाम किस पर आ रहा है, परिणाम उसका क्या निकल रहा है, वो आपके मन पर आएगा परिणाम। आपका मन शांत हो जाएगा, शरीर स्वस्थ हो जाएगा, स्वस्थ से भी ऊपर हो जाएगा। सब लोग कर नहीं पाते इसको, शायद सब लोग कर नहीं पाएंगे क्योंकि सबके शारीरिक क्षमता अलग-अलग है। लेकिन अगर आप ठीक से सुषुम्ना के प्रभाव में तीन महीने तक आसान आसान दस पंद्रह आसनों का अभ्यास कर लें तो मेरा विश्वास करना, उसके साथ खाने पीने पर ध्यान दें तो आपके सेवेंटी परसेंट बीमारियां ऐसे ही ख़त्म हो जाएंगी। लेकिन हम समस्या क्या है कि हम सो रहे हैं, हम जागते ही नहीं। डॉक्टर के पास भी बेहोशी में होएंगे, जागते ही नहीं। तो आप जब अपने आप को जागना निश्चित कर लेंगे, आप जब यह मान लेंगे कि मैंने अब जागना ही है, तो आप दोनों बातों में अंतर समझ पाएंगे कि योगाभ्यास करते समय सूर्य नाड़ी और चंद्र नाड़ी किस प्रकार अलग-अलग प्रकार के लाभ देती है। एक और बात मैं आपको बताऊंगा आज कि अपने दिन को सफल करने के लिए, अपनी सब मनोवांछित फलों को प्राप्त करने के लिए, जब आप सुबह उठते हैं, रात को सोकर उठे, तो बिस्तर से उस पैर को पहले रखना है जो स्वर आपका खुला हो, या तिथि अनुसार जिस स्वर का दिन है वो स्वर खुला है, उस पैर को पहले रखना है भूमि पर। अब कई अनेक मित्रों ने मुझसे यह प्रश्न किया है, गुरुजी हम तो भूमि पे सोते हैं, जैसे मैं सोता हूं भूमि पे, धरती पे सोते हैं, फर्श पे चादर बिछा के, कंबल बिछा के ऐसे सोते हैं। देखिए, अगर आप कुर्सी से भी उठते हैं, आप पलंग से भी उठेंगे, तो एक पैर को तो नहीं रख पा के उठ पाएंगे ना, तो एक पैर पे उस समय प्रेशर देना है ज़्यादा। वो थोड़ा सा आप प्रेशर दोगे ना, जिस नाड़ी को खुला रखा है आपने, जो नाड़ी खुली है उसी पैर को धरती पर रखेंगे, जब आप बैठे बैठे ही रखेंगे तो भी क्रिया का पूरा लाभ मिल जाएगा आपको। आप बैठे बैठे ऐसे दोनों पैरों को सामने करके उस पैर को ज़्यादा दबाएंगे, उससे भी क्रिया का आपको पूरा लाभ मिल जाएगा। तो इसका यह मतलब नहीं है कि एक पैर पे खड़ा हो जाना है आपने, उस पैर की शक्ति का प्रयोग करना है ताकि आपकी ऊर्जा पृथ्वी से कनेक्ट हो जाए, ये उसका उद्देश्य है। आप जैसे ही धरती पर पैर रख के जो नासिका खुली है, जो आपका स्वर खुला है, उस पर अधिक दबाव देंगे, आपका कनेक्शन हो जाएगा पृथ्वी तत्व से।
आप उस दिन जो कार्य करना चाहते हैं, जो आपने प्लानिंग की है, जो आपकी इच्छा है, वो सफल होंगे। और इसके साथ साथ कुछ आसन भी हैं, जैसे ताड़ आसन है, ताड़ आसन, वृक्षासन है, शिशु आसन है। ये आसन आपको सहायता करेंगे पृथ्वी तत्व से जुड़ने की। जिन लोगों का पृथ्वी तत्व कमजोर है वो इन आसनों का अभ्यास करके जो है पृथ्वी तत्व को मजबूत कर सकते हैं। ऐसे और भी कुछ क्रियाएं हैं, जैसे बीज खा सकते हैं कुछ आप, किसी जैसे कद्दू के बीज खा सकते हैं, पंपकिन सीड खा सकते हैं और तिल खा सकते हैं, उससे भी आपका पृथ्वी तत्व मजबूत होगा। भूमि पर नंगे पैर चल सकते हैं। जब आप बिना चप्पल के, बिना जूता के भूमि पर चलेंगे, सैर करेंगे, उससे पृथ्वी तत्व आपका मजबूत होगा। इस तरह की क्रियाएं करने से आप तत्वों के ओर निकट आ जाएंगे। अब मैं आपको बताता हूं इन क्रियाओं को सीखने का सही तरीका, सीखने की सही विधि। एक मैं कोर्स करवा रहा हूं, स्वर साधना कोर्स है उसका नाम। उसके तीन लेवल हैं। लेवल वन अभी शुरू कर रहे हैं हम अगस्त में। अगस्त की सीटें पूरी हो चुकी हैं, क्योंकि ये कोर्स वीडियो रिकॉर्डेड नहीं है, मैं ऐसे ही आमने सामने बैठकर आपको वीडियो कॉल के माध्यम से ही सिखाऊंगा। आपकी गलतियां पकड़ूंगा, आप नहीं करेंगे तो आपको उपाय बताऊंगा, उसका लाभ नहीं हो रहा तो हम चिंतन करेंगे लाभ क्रिया का क्यों नहीं हो रहा, इस तरह से। जैसे आप गुरु के संग सीख सकते हैं, उन सब नियमों का हम पालन करेंगे। तो यदि आप अक्टूबर के कोर्स में रजिस्ट्रेशन करवाना चाहते हैं तो आप इन नंबरों पर संपर्क कर सकते हैं। इस व्हाट्सअप कीजिए, इस नंबर पे आपको जानकारी दी जाएगी। मैं ये चाहता हूं कि जो भी व्यक्ति शारीरिक मानसिक उत्थान करना चाहते हैं वो सब लोग इस कोर्स को अवश्य ही करें। और आप देखना, आप लगभग दो ढाई महीने इस कोर्स की अवधि है, आप बिल्कुल नए हो जाएंगे, आप नए व्यक्ति बन जाएंगे इन दो ढाई महीनों के समय में। तो अपने आप से जुड़ने के लिए, अपने आप को पहचानने के लिए, स्वर की शक्ति का प्रयोग करने के लिए, आप श्वास तो ले ही रहे हैं दिन रात, दिन रात आप श्वास ले रहे हो ना, उसका लाभ क्यों नहीं ले रहे? पूछो आप अगर किसी समझदार आदमी से।
कि आपके पास वो हथियार है, आप उसका लाभ नहीं ले रहे हो। क्यों? क्योंकि आप जानते नहीं हो, आप उसको जानते नहीं हो। बहुत साधारण सा उत्तर है। तो आप जब स्वर को जान जाएंगे, पूरी तरह से उसका लाभ ले पाएंगे। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद। ओम नमः शिवाय।